कटीना कैप बनना चाहती है मा शादी के लिए खुद को मेंटली तैयार कर रही है कटीना कैप को लेकर कई महीनों से ख़वर आ रही है कि वो शादी कर सकती है लेकिन साल बदल गई, कठीना के अब दोलणिया नहीं बन पाई, अब कठीना चाहती है कि उनकी शादी हो जाई, एक इंट्रूम में कठीना ने अपने दिल की बात कही है, इस इंट्रूम में उन्हों ने अपने फिल्म प्रोजेक्ट के साथ साथ फ्यूचर प्लान पर भी ब लेकिन हाँ मुझे लगता है कि जब मेरी उम्र जादा होगी तब तक मेरी बच्चे हो जाएंगे लेकिन शायद बिना पिता के बच्चों की ग्रोथ अच्छी नहीं हो सकती इसके लिए फिर मुझे ज्यादा सिक्योरिटी की जरूरत होगी जाहर है कटीना कैप उस सिचुेश की मा बनूंगी ये मैं नहीं जानती मैंने अपनी जिंदगी में बहुत कुछ खोया है कई बार शर्मिंदा हुई हूँ अकेला पन भी साहा है कई बार तो ऐसा मैसूस किया है जैसे मैं किसी दूसरे ग्रह से आई हूँ इसके बाद कटीना ना फौरन ही खुद को बैक के बारे में पूछा गया लेकिन वो जवाब नहीं दे पाई उन्होंने ये भी नहीं बताया कि आखिर उनका पती कौन होगा कहा ये भी जाता है कि कटीना कैप को सल्मान खान की मा ने पसंद भी कर लिया था सल्मा खान से सिलसले में वो कई बार मिली थी सल्मान खान की फैम जिन्दगी को आगे बढ़ा लिया हलांकि सब कुछ पानी की तरह साफ हो गया 2016 में कटीना कपूर खांदान से हट गई और उनकी जिन्दगी में 2019 में आगे विकी कोशल कैट और विकी कोशल के नस्दीकिया काप ही आगे बढ़ चुकी हैं इन दोनों के करीबी दावा कर रहे ह कि जल्द शादी कर लेंगे लेकिन ये सवाल बच्चों वाले जवाब की तरह बना हुआ है कि आखिर कब कटीना विकी कोशल से शादी कर कब अपनी उस खौईश को पूरा करेंगी जो इंट्रिवू में बता चुकी हैं क्या काटीना के होने वाले बच्चों के पिता विकी झाले भज्स